नमस्कार दोस्तों, welcome to our channel fact check 2.0। मेरा नाम है अमित सिंह और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या है 18 POINT PLAN USA का, जो उन्होंने CHINA के अगेंस्ट तैयार किया है। इसमें इंडिया और दूसरी एशियन कंट्रीज़ का क्या रोल होने वाला है और डिस्कस करेंगे कि इंडिया इस पूरे 18 POINT PLAN से कैसे फ़ायदा उठा सकता है। इस प्लान को तैयार किया है थॉम टिलिस ने, जो कि SENATOR है नॉर्थ कैरोलिना के। इन्होंने इसे यूएस की सेनेट में पेश किया है। यूएस की सेनेट जैसे हमारे यहाँ upper house and lower house होता है, राज्यसभा और लोकसभा, उसी तरीके से यूएस में भी upper house and lower house होता है, जिसे वो सेनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं। हालाँकि जो डिवीजन ऑफ पावर है दोनों ही कंट्रीज़ में, अपर हाउस और लोअर हाउस के बीच में, वो काफ़ी डिफरेंट है। लेकिन इस वीडियो के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए आपको ये जानना ज़रूरी है कि जो फॉरेन ट्रिटीज़ के ऊपर लॉज होते हैं, यानी USA का रिलेशन किसी भी फॉरेन कंट्री के साथ कैसा रहेगा, अगर उसके ऊपर कोई लॉ बनेगा तो उसकी जो पावर होती है कंप्लीट, वो होती है सेनेट के पास। तो इस बात के काफ़ी चांसेस है कि फ्यूचर में हमें इस प्लान के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होता हुआ नज़र आए यूएस गवर्नमेंट की तरफ से। थॉम टिलिस ने अपने 18 POINT PLAN के दो मेन ऑब्जेक्टिव बताए हैं। पहला, to hold the Chinese government directly accountable. USA के कुछ बड़े गवर्नमेंट ऑफिशियल्स और खुद प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप भी कई बार अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कोविड नाइन्टीन को वुहान वायरस या चाइनीज़ वायरस बुला चुके हैं। तो USA की ये जो गवर्नमेंट है उनका पूरी तरीके से ये मानना है कि जो कोविड नाइन्टीन है वो CHINA की वजह से पूरी दुनिया में स्प्रेड हुआ है। और जो सेकंड ऑब्जेक्टिव है वो है CHINA को वर्ल्ड की टॉप सुपर पावर बनने से रोकना, जो कि आज की डेट में USA है। लेकिन CHINA काफ़ी तेज़ी से अपनी मिलिट्री, टेक्नोलॉजी और इकोनॉमी को स्ट्रेंथन करता जा रहा है, जो कि यूएस की सुप्रीमेसी को चैलेंज करता है। थॉम टिलिस का जो 18 POINT PLAN है उसको उन्होंने पांच मेजर पॉइंट्स में बांटा है। पहला, to protect America's economy from CHINA. World की सबसे बड़ी इकोनॉमी इस वक्त USA है और जो सेकंड बड़ी इकोनॉमी है वो है CHINA. और CHINA को इतनी बड़ी इकोनॉमी बनाने में उसके मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का बहुत बड़ा हाथ है। दुनिया की लगभग सारी बड़ी कंपनीज के प्रोडक्ट आज CHINA में बनते हैं और वहाँ से दुनिया भर में एक्सपोर्ट होते हैं। तो इससे CHINA को तीन तरीके से फ़ायदा होता है। पहला तो जो टैक्सेस वो भरते हैं जब वो प्रोडक्ट बनाते हैं और जब एक्सपोर्ट करते हैं। दूसरा, वहाँ के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता है। तीसरा, टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र। और ये वाला सबसे बड़ा फ़ायदा है, बिना रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे खर्च करे जो टेक्नोलॉजी है वो CHINA आ जाती है उन कंपनीज़ के थ्रू। तो इस तरीके से CHINA अपने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का बहुत फ़ायदा उठाता है। अब क्योंकि दुनिया भर के प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग CHINA में होती है तो बहुत सारी कंट्रीज़ CHINA पर डिपेंड हैं अपने ज़रूरी सामानों की सप्लाई के लिए। तो USA ने डिसाइड किया है कि वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ को CHINA से वापस अमेरिका शिफ्ट करेगा। इससे एक और फ़ायदा ये होगा कि टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र रुकेगा और जो हमेशा से एक एज था USA के पास टेक्नोलॉजी की फील्ड में, उसको वो रीगेन करेगा।
हुआवे कंपनी जो पिछले कुछ महीनों से अपनी 5G टेक्नोलॉजी को लेके न्यूज़ में है, उस पर भी कंप्लीट बैन लगाने का यहाँ पे सुझाव दिया गया है। और यूएस अपने अलाइज और अपने फ्रेंडली कंट्रीज़ को भी इसी तरीके का बैन लगाने का सुझाव दे सकता है और फ्यूचर में इंडिया पे भी इस बात का प्रेशर पड़ सकता है कि वो हुआवे को अपने यहाँ बैन करे। और जो दूसरा मेजर पॉइंट है वो है CHINA पे सेंक्शन लगाना। यूएस गवर्नमेंट का मानना है कि CHINA ने बहुत तरीके के झूठ बोले हैं कोविड नाइन्टीन को लेके, जिसकी वजह से ये पूरी दुनिया में फैला है। और जो CHINA में एट्रोसिटीज़ हैं और जो ह्यूमन राइट्स को लेके उसका रिकॉर्ड है, उसको देखते हुए भी CHINA पे सेंक्शन लगाने की सोची गई है। और इसी सेंक्शन वाले पॉइंट में एक इंपॉर्टेंट बात है, वो है 2020 का जो विंटर ओलंपिक होने वाला है बीजिंग में, उसे विड्रॉ कराने के लिए इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी से रिक्वेस्ट करना। और अगर ऐसा करने में कामयाब हो जाता है यूएसए तो ये CHINA के लिए एक बहुत बड़ी एम्बेरसमेंट होगी। तीसरा जो मेजर पॉइंट है वो है टू इन्वेस्टिगेट CHINA, कि क्या जो CHINA से वायरस निकला उसे वही नहीं रोका जा सकता था, और चाइनीज़ गवर्नमेंट ने इतने झूठ क्यों बोले कोविड नाइन्टीन को लेके और उसके स्प्रेड की स्पीड को लेके। और साथ ही साथ ये भी इन्वेस्टिगेट करना कि अमेरिका किन चीज़ों को लेके CHINA पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, किन चीज़ों की सप्लाई को लेके CHINA पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, ताकि फ्यूचर में उसे कम किया जा सके। फोर्थ जो मेजर पॉइंट है वो है इंटरनेशनल अकाउंटेबिलिटी। इस पूरे पेंडेमिक के दौरान डब्ल्यू एच ओ का जो रोल है वो काफ़ी डाउटफुल रहा है और इंक्लाइंड रहा है टुवर्ड्स CHINA. तो यूएसए चाहता है कि एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो डब्ल्यू एच ओ की, और इसके साथ ही उन्होंने डब्ल्यू एच ओ के जो डायरेक्टर जनरल है प्रेजेंट के टेड्रोस अधानोम, उनका रेजिग्नेशन भी मांगा है। और इसके साथ ही साथ उन्होंने ताइवान की एंट्री, जिसे CHINA अपना पार्ट मानता है, उसकी ऑब्जर्वर स्टेटस को भी बैक किया है डब्ल्यू एच ओ में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं डब्ल्यू एच ओ का एक ट्वीट जो उन्होंने CHINA के सपोर्ट में किया था। यूएसए CHINA की डेट ट्रैप डिप्लोमेसी को भी एक्सपोज करेगा पूरी दुनिया में। CHINA अपनी डेट ट्रैप डिप्लोमेसी के थ्रू टारगेट करता है डेवलपिंग कंट्रीज़ को, उनको बहुत ज़्यादा अमाउंट में लोन प्रोवाइड करके, और फिर जब वो लोन को रीपे नहीं कर पाते तो उन्हें या तो अपनी ज़मीन का बहुत बड़ा हिस्सा CHINA को काफ़ी कम दामों में बेचना पड़ता है, या फिर अपनी पॉलिसीज़ में इस तरह का शिफ्ट करना पड़ता है जो CHINA को फेवर करे। और इसके साथ यहाँ पे सुझाव दिया गया है फाइव आइज जो कंट्री का ग्रुप है उसको भी एक्सपेंड करने का। फाइव आइज जो कंट्री का ग्रुप है उसमें यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड और यूएसए आता है, और ये आपस में इंटेलिजेंस शेयरिंग करती है। तो उसको एक्सपेंड करने का यहाँ पे सुझाव दिया गया है ताकि CHINA और पेंडेमिक जो रिलेटेड इंटेलिजेंस है उसको आपस में शेयर किया जा सके।
पांचवा जो मेजर पॉइंट है वो है expand America's military presence in Asia to counter China. USA इस रीजन में जो उसके अलाइज हैं जैसे इंडिया, ताइवान, वियतनाम, उनके साथ अपनी मिलिट्री टाइज को बढ़ाएगा और उन्हें जो एडवांस मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं उनकी सेल्स को भी एक्सपेंड करेगा और इसके साथ ही एंकरेज करेगा जापान को अपने आर्टिकल 9 को रिवाइज करने के लिए। आर्टिकल 9 क्या है जापान का? वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद जापान ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 9 को ऐड किया था, जिसके अकॉर्डिंग जापान कभी भी ऑफेंसिव पर्पस के लिए मिलिट्री नहीं रखेगा, वो डिफेंसिव पर्पस के लिए मिनिमम मिलिट्री रखेगा। तो USA चाहता है कि जापान इसको रिविजिट करे और इसको रिवाइज करे ताकि वो CHINA को काउंटर बैलेंस कर पाए इस रीजन में। इंडिया का क्या स्टैंड होना चाहिए इस पूरे पॉइंट को लेके? फिलहाल के लिए इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से इसमें कोई कमेंट नहीं आया है, लेकिन अगर फ्यूचर में ऐसा होता है तो इंडिया इससे काफ़ी फ़ायदा उठा सकता है। पहला तो जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज CHINA से बाहर जाएंगी, अगर इंडिया उन्हें अपने यहाँ लाने में कामयाब हो जाता है तो इससे इंडियन इकोनॉमी को एक काफ़ी बूस्ट मिलेगा। और इसके साथ ही जो डिफेंस टाइज हैं वो USA के साथ अगर हमारी बढ़ती है तो वो हमारे डिफेंस के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होंगी। So this is the complete analysis of this whole topic. आपका इस बारे में क्या सोचना है हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।